कि हत्या हुई है वह अभी भी वह उस खेट में और ऐसा मानना जा रहा है लोगों का कहना कि तिन-चार दिन से इस बाड़ी ऐसी खेट के नीचे तमस्कार आप देख रहें से साथ हूं मैं देवेंदर सिंग लड़ू कहते हैं कि पत्ना सिटी में किसी की नजर लग गई है चाहे वह लूट हो चोड़ी हो छीना जपती हो अब फिर देखिएगा पत्ना सिटी में एक रक्त रंजीस से फिर एक यूबक की हत्या हो जाती है य यह पार पोखड़ा मंडेई लाके का यहां जब दिखेंगा उनके परिजन उनकी माता है रो रोकर बूरा हाल है और जब देखा जाता है तो इस वक्त बैपास थाना में तो टॉप टेन के नंबर बंद थानों में से आता है क्योंकि लगतार आया दिन इस तरह की घटनाय हो अपराज जो है फूला बूला जो जिस यूबा की हत्या हुई है वह भी भी वह उस खेट में है और ऐसा माना जा रहा है लोगों का कहना कि तिन चार दिन से बाड़ी ऐसी खेट के नीचे हम आपको इंगित करवाना चाहता है लेकिन सवाल उता है क्या कि यह सासन पर सासन आ ओर फिर एक यूबक की जान चली आती है क्या कुछ मामला है हम सीड़े चलते है बैपास थाना को पड़बाड़ी अधिकारी है उनसे फिस जनकारी लेते है कि यह अपराध खास करके बैपास थाना च्शेतर में इस तरह की लगतार घटनाय क्यों हो रही है क्या बजा ओ सकत मेरे लड़का मेरे घर नहीं किया तो आज होगिया चोठा दिन अच्छा थाना में कल सारे नो दस्वज लगाए थे रिपोर्ट की यह तो इनकी सुबह सुबह आवेंगे लेकिन सुबह तक नहीं थिंद वारा गए तक इनकी गारा वज़ लावेंगे आपको कौन लगते थे अचा कहा गये थे खुश्रूपुर को इसलिमपुर गाओं है हम फोन कर देंगा अचा कि यह तो यह तो यह तो अच्छा आओ कि अच्छा आओ झो कि नहां वा कु लुकर बहरे aj के लोगहता है। अी लुत कर भर नहां? जहां जह एक लोंचह लाप पार करके है इसार दादी मंदिर के तरह